आइए बात करते हैं अगले कॉलर से नेहा जी फिर से जुड़ गई है हमारे साथ स्वागत है आपका थांक जी बताई सवाल कर ये मैं मेरा सवाल ये है मेरी केज बैसे बत्ती सार ठीक है और अवाम المजे हर छके महीं इयमने कैलसलियम ओन जड़ाना पड़ताए खूण चड़वाना पड़ताए में खाने में भी गडियों और जो पोड़ी अपना खून नहीं बनाती है अगर आप समझ लें कि मैं आपसे क्या कह रहा हूं दिखें आपको रोज आना एक चुकंदर का जूस पीना है एक चुकंदर का जूस पीना है दिन में चुकंदर आप समझगे ना शल जैसा होता है और लाल होता है चुकंदर नहीं मिले तो गाजर का जूस पीना है रोजाना और उसमें आधा गिराम गौन मौरिंगा डालाना है गौन मौरिंगा नकली बहुत मिलता है असली ले और यह सफेज रंका होता है लाल वाला जो है वो मत लेना और यह आप रोजाना करना शुरू करें आपको बहुत फाइदा बंप कि लिए अगली कॉलर है आरती भाटिया हिमाचल प्रदेश से हमारे साथ स्वागत है आरती जी सीर बारे से अघ्र सीर बारी रता है और मेरे सीर मेरे में गेंडिया है एक राइट साइड है वो थोडИ बढ़ी बड़ी है दो लैट शाइड है वो छोटी छोटी है और कुछ बताना चाहेंगे डौक्टर ने इस गेंडिवित्य के बाहे में क्या बताया है मेरी न वो मैंने सिस्य कान भी करवाई मेरा सिटी गिल्टी है ना वो जासे रेशानि हम रसी होती है ठीक ली। मैथी के लिजे 100म 100 Gel好吧 मैथी 50 ग्राम जीरा और 100 ग्राम गॉर्ण मोरिंगा 100 ग्राम मैथी 50 ग्राम जीरा और 100 ग्राम कोण गॉर्ण इसका एक गिराम सुबा एक गिराम शाम पाउडर बनाके आप लिया करें और पानी जितना पी सकें गरम पिया करिए पानी भी ऐसा जैसे चाय आती न बिल्कु गरम गरम और हम चुस्कियां लेके पीते हैं ऐसे पानी पिया करें और लिवू पानी अगर आपको रास आता है त आपके लिए बहुत फायदेबन हो सकता है आई ये बात करते हैं अगले कॉलर से हमारे साथ अभिनाश है बिलासपुर से स्वागत है अभिनाश जी का डॉक्टर साब नमस्कार जी अधाव अभिनाश जी मेरी प्रॉब्लम यह है कि मेरे पिता जी 67 और उनको यूरिन में प्र जिनके रिजल्ट बहुत अच्छे हैं जिनको भी इस तरह की परिशानी ज्यादा उम्र में होती है वो एक नुस्खा तो यह है कि आप एक आता है जैतून का एस्ट्रेक कहते है रसायन को जैतून का एस्ट्रेक कि से जैतुन का नमक हम गाउं की जबान में कहते हैं ये जरा Lakshmi से मिलता है और यह ले ले लिजे और दो चुटकी में जितना है एक ग्लास पानी मिलाकर रात को उने पिलाया करें और जरूरत दिन में भी दे सकते हैं एक खुराक से शुरू करें आप देखेंगे के के एक कि दुह दिन में ले लेंगे तो बहुत आसानी से उनको फायदा होना मुम्किन है तो बिलकुल अविनाज जी फायदा जरूर हो जाएगा लेकिन उसके अपना लीजेगा अधिक जानकारी प्राप्ट करना चाहते हैं तो हेल्प लाइन नंबर पे आप कॉंटेक्ट कर सकते हैं 24 आर्स कभी भी आजब बात करते हैं अगले कॉलर से अजमेर से हमारे साथ जूड़े हैं सफागत है आपका रगता है आपसे हमारा समपर्ट तूट गया है कोई बात नी परिशान बिलकुल नहीं होना है हम जानते हैं कि आप लोग परिशान हो जाते हैं कि हकीम सहाब से आपकी live बात नहीं टीम बैठी हुई है जो बहुत इत्मनान से आपकी बाते सुनती है आप लोग सारी बाते उनसे बहुत अराम से कर सकते हैं यहां पर समय का अभाव होता है इसलिए आप लोग उसे कहा जाता है कि जल्दी जल्दी अपना सवाल कीजी और कॉपे पैल लेके बैठी क्योंकि नु बताईए जी मेरे नम परवीना में भी है जी परवीना जी सवाल आपका लो बताईए बच्छा बताईए आज तो इन्होंने भी सलाम का जवाब दे दिया बताईए जजा कर ला बताईए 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 क्या खिद्मत जी हाकम साम मेरे उम्रा च्वाबिस साल है और मुझे ना वह वाई दिश्टारिस्टी प्रॉब्लम है ठीके पानी शादी हो गई आपकी नहीं सर्थ टीके जल्दी होने वाली है उसके साफ तर पांच आस साल हो ते वही प्राइए शफेद पानी की उसके साफ आप पाती न उसके बाद मैंने अल्डरसाउन करवाई थी तो उसमें से नितला पीपी ओडियू तो उसके साफ डिजेशन भी कीए नहीं है ताफ से ज्यादा परिस्टान हो गड़ते वाजन की है ठीक ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है खांसी नजला जुकाम के लिए बाकाइदा इलाज करि इस वक्त ऐसे लोग बहुत तकलीफ में हैं जिनको ये वोते मुदाफियत कहते हम लोग अर्दू में और हिंदी में कहते हैं रोग पिती रोदक शक्ति का कम होना और इम्मिनिटी को इंग्लिश कहते हैं इंग्लिश में कहते हैं इम्मिनिटी का कम होना तो इसके लिए माज है और जो खुवातीन को महीलाओं को खटी चीज़े पसंद है वो इलाज के दौरान उन्हा छोड़ देना चाहिए तो वो ठीक हो सकते हैं और यह जो इन्फेक्शन वगरा है इसके लिए आप एक दवा आती है कलोंजी का नमक कलोंजी का नमक या एस्टेक कलोंजी या रसायन कलोंजी कह सकते हैं अधा ग्राम आप पानी मिलाकर रोजाना एक बार पिया करें और चंद खुराकें लेंगे तो आपका यह परिशानी भी ठीक होना मुम्किन है हर्याना से नीलम हमारे साथ स्वागत है नीलम जी मैं मैंने अपनी मम्मी के दिए पहले ही पूछ था था उनको अस्तमा की दिक्त है और स्वास की भी ज्यादा प्रोब्लम है बलगम बहुत आता है हाट की प्रोब्लम है ज्यादा तो उसके लिए माजूनार केर मंगवाया है हमने तो उनके साथ हाट की यह और दवाई भी ले सकते हैं कि हमने और उनसे चला भी ने जाता है माजून आरकेर शुरू करिए हाट की दवा उसके साथ ले सकते हैं और एक बार को माजून आरकेर भूल जाए हाट की दवा न भूलें चला नहीं जाता मतलब दर्द है तो दर्द के लिए एक बड़ा अच्छा नस्खा है लेकिन उनको काफी पावलम है इसलिए आप बाद मे शुरू करना अभी शुरू ना करें और वो है गौंसिया आदा गिराम रोजाना दिया करें इनको बस एक ही खुराक दीजे क्योंकि हार्ट के पेशेंट है फिर बाद में देखेंगे एक ही खुराक इनको फाइदा करेंगी और हार्ट के लिए देखे एक बड़ा अच्छा सिर्का भी ए जैतून का सिर्का तीन चमच सिर्का पनेगर होता है जैतून का पानी में मिलाकर एक गरास पानी में राद को जरूर पिलाय करें यह हार्ट का बड़ा खायर लगता है ब्लॉकज खोल देता है और यह कॉलिस्ट्रोल का दुश्मन है और ब्लेट पृषर का दुश्मन है और बहुत सेحت का खायर लगता है भी बी ले सकते हैं एक एक करके के सारे इलाज करिए मम्मी के ताके आपको अधिक पुन हो सके चलिए अगले कॉलर है नासिक से विशाल सिंग बेदी हमारे साथ स्वागत है विशाल जी हाँ सर बताइए सवाल करें अधिक का पेन है मुझे अधिक का पेन है हाँ गयास्टि का पेन है आग या क्या कर रहें है अधिक का पेन है डोनों टांगों में थीक है थीक है देखि देखिए विशाण सिंग वह दी जी आप गवर से सुनिये मेरा निस्का इसमार ने बड़े लोगों को फाइदा दिया अब आप भी असली निस्के तक पहुँच जाएं और लिख लें और समझ लें तो आपको भी फाइदा मुम्किन है और उसका बहुत आसान है देखिए सौंफ लीजे पांच सो ग्राम और इसको पाउडर बनाके रखें सौंफ लेना अच्छी वाली जो बारीक वाली आती ना एक तो मोटी सी होती है चबाने में बड़ी मुश्किल होती है और एक होती बारीक बारीक जो हुटलों में जब बिल आता है न उसके साथ दे देते हैं वो वाली ये जो गौंध सिया आता है एक बड़ा मशूर गौंध है लेकिन असली मिलना जरूरी ये गौंध सिया यानि काला गौंध इसके दो चुटकी पाउडर लेना है आपको रो मैटेरियल पाउडर बना बनाया निलेना किसी पह भी विश्वास नहीं करना तो नहीं करना अब यह सो दो सो ग्राम खरीद लीजे पॉडर बना के अलग रखिए एक चम्बश सौफ का पॉडर दो दो चुटकी जितना इसमें आता है ना दो चुटकी में यह सौफ में मिलाकर खालिया करिए गरम पानी पीजे पांच बार और यह आप अमल करेंगे तो आपको दोनों आपने लायव अब किम सहाब से बात की है नुसके आपको बता दिये गए हैं अगर आप लाब उठाना चाहते हैं तो सिर्फ आप लोगों को यह अपनाने हैं बाकि दर्श को लाइव कारक्रम हैं अगर आप लोग भी ऐसे ही नुसके जानना चाहते हैं रोकसंबंधी जो आ आईए नबर्स पे कॉल कीजिए जो आपके सामने लगतार दिखाया जा रही है आईए सी के साथ बात करते हैं नेक्स्ट कॉलर से जी नमस्कार स्वागत है आपका अगर आप लोग अपने जीवन की एहमियत जानते हैं दर्श को अगर आप लोग अपने जीवन को एक सही दिखाना चाहते हैं जीवन का सुखद अनुभव करना चाहते हैं और खुशियां ही खुशियां अपने जीवन में लाना चाहते हैं तो उसके लिए सबसे जरूरी है आपका सेहत मंद रहना अगर आप रोग रस्त व्यक्ति हैं या फिर आपका कोई रोग ऐसा है जिसका इलाज हो पाना नामुम्किन सा हो गया है या फिर आप लोग अप ऑपरेशन कराने की सोच रहे हैं ऑपरेशन की नौबत आ चुकी है डॉक्टर से कह दिया है सिर्फ ऑपरेशन ही एक मात्र सॉल्यूशन है तो आप सभी से कहना चाहूंगी रुख जाएए ठहर जाएए एक बार हम से जुड़िए फिर देखिएगा क्या पता आपको ऑपरेशन ना करवाना पड़े तो चलि जी भगवान जी बताईए तर मेरे को प्रावलम है थोड़ी एक साइड में गुर्दे में दर्द होती है तो थोड़ी इंफेक्शन भी अंदर से कोई पास भी चलती है कभी-कभी तो उसका कुछ बताईए नुसका वो एज बता दीजे भगवान जी सर मेरी एज है कोई 35 सा गुर्दे का बहुत ख्याल रखते है नारियल पानी एक नारियल पानी रोज खरीदें और उसमें एक आता है नमक जैतून जैतून का नमक कहलाता है यानि एस्टेक जैतून या रसायत जैतून भी कह सकते हैं सो ग्राम खरीद लीजे और ये दो चुटकी में जितना आए है यानि आदा ग्राम समझ लीजे आदा ग्राम आप एक नारियल पानी में डालें और रोज आना पी लिया करें गुर्दे की तरफ से बेफिकर हो सकते हैं आप गुर्दे पर तवज्जे जादे दिया करें इस हॉस्पिटल जा तो ऐसा लगता है पूरी दुनिया डालेसिस पर है आप इस पर ख्याल करिए और रोज ये अमल कीजा और पांच बार गरम पानी पीजे पांच बार पानी थोड़ा ज़्यादा पिया करिए धाए लीटर करीब अगर आप पानी रोज पिएंगे तो आपकी ये समस्या का निवारन मुमकिन है